जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है नीति वचन की पुस्तक, उसका बीसवां अध्याय और उसका नवां और दसवां वचन। वचन कहता है, कौन कह सकता है मैंने अपना हृदय शुद्ध कर लिया है, मैं अपने पाप से शुद्ध हो चुका हूं। दसवां वचन, घटिया तोल और घटिया माप, इन दोनों से यहोवा को घृणा है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तेरा वचन अद्भुत है। तूने परमेश्वर हमको चुना और आजाद किया पाप से। हमारे अंदर जो पाप था, वो पाप जो हमें विवश करता था बुराई करने के लिए, वो पाप जो हमें विवश करता था बुराई को जांचने के लिए, बुराई के साथ चलने के लिए, लेकिन तूने हमें आज़ाद किया, तूने हमें मुक्त किया। और सिर्फ हमें तूने मुक्त ही नहीं किया, तूने हमें अपनी शक्ति दी, अपनी आत्मा दी, ताकि तेरी आत्मा के द्वारा हम उस पाप से दूर रह सकें और तेरी पवित्रता के साथ चल सकें। क्योंकि तूने सिर्फ यही चाहा है, तेरी इच्छा सिर्फ यही है कि हम तेरी उपासना करें, तेरी इच्छा सिर्फ यही है कि हम पवित्र बने, क्योंकि तू पवित्र है। पवित्रता तेरे लिए बहुत ज़रूरी है। हालेलुया। इसलिए संसार में परमेश्वर कहना चाहता, बताना चाहता ये वचन कि कोई नहीं है जो ये कहे, जो ये गुमान करे, जो ये घमंड करे कि मैं शुद्ध मन हूँ, मैं शुद्ध मन हूँ। हालेलुया। अब दाऊद को देखिए, दाऊद जो परमेश्वर का चुना हुआ था, अभिषिक्त था, परमेश्वर ने उसे कितने, कितना सुख दिया, कितनी विजयी दिलवाई उसने, लेकिन उसने क्या किया? जब वो संसार में आया, जब उसने संसार को देखा, जब वो परमेश्वर को देखना भूल गया, तो बैतशेबा के साथ उसने गलत संबंध निभाए, और गलत संबंध ही नहीं निभाए, उसने उसके पति उरिया की भी हत्या करवाई। दोस्तों, जब आप पाप आपके अंदर आता है तो पाप आपको बहुत नीचे लेके जाता है, बहुत नीचे आपको कर देता है। लेकिन जब पवित्रता आपके अंदर आती है तो आपको बहुत ऊंचा उठाती है। यही परमेश्वर चाहता है कि आप ऊंचाई पर बैठे, आप ऊंचाई पर रहें। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि तू पवित्र बन, क्योंकि मैं पवित्र हूं। हालेलुया। मत्ती पाँच आठ कहता है, धन्य है वो जो मन के शुद्ध हैं, क्योंकि वही परमेश्वर को देखेंगे। अगर आप परमेश्वर को देखना चाहते हैं तो आपके मन की शुद्धता बहुत ज़रूरी है। इसलिए मेरे दोस्तों, हर रोज़ हर रोज़ जब हम सोएं तो बहुत ज़रूरी है कि हम प्रार्थना करें कि परमेश्वर, जो तेरी दृष्टि में गलत है अगर मैंने किया है तो मुझे माफ़ कर। परमेश्वर, जो तेरी जो तेरी दृष्टि में गलत है अगर मैंने देखा है तो मुझे माफ़ कर। परमेश्वर, जो दृष्टि में गलत है, जो तेरी दृष्टि में गलत है अगर मैंने सुना है तो मुझे माफ़ कर। दोस्तों, हमें रोज़ ये माफ़ी मांगनी है ताकि अगर हमने कोई गलती से ऐसी चीज़ देख ली है जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है और जो शैतान हमसे कराना चाहता है, उसके लिए हमें क्षमा मांगे और नतमस्तक होकर परमेश्वर के अधीन हो जाएं और उससे कहें कि हमारी अगुवाई कर, ताकि हम तेरी अगुवाई में चलें। तेरी अगुवाई में चलकर परमेश्वर हम आज़ादी को, वो सुख को, वो शक्ति को, वो शांति को, वो अभिषेक को अपने अंदर बनाए रखें जो तू चाहता है हमें देना, क्योंकि तू अद्भुत है। तू कहता है कि तुम मेरी समानता और स्वरूप में रचे हो। वो स्वभाव जो परमेश्वर का था वो स्वभाव हम में हो जाए। हालेलुया। इसलिए Bible कहती है कि यीशु मसीह ने परमेश्वर का स्वभाव लिया, स्वरूप ही नहीं लिया, स्वभाव लिया, और उस स्वभाव के अनुसार वो अपने जीवन को चलाते थे, वो अपने जीवन को चलाते थे। वही हमें करना है। इस अंतिम दिनों में हमें अपने आप को रोज जांचना है, आंकना है, ताकि हम परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर के आशीष को कभी भी खोए ना, उस शक्ति को, उस विश्वास को अपने अंदर बना के रखें जो परमेश्वर ने हमें दिया है। हालेलुया। आइए हम प्रार्थना करते हैं और धन्यवाद देते हैं। पिता परमेश्वर, सुनने वाले भाई भाई हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। परमेश्वर दया कर, तेरी दया तेरी करुणा सदा हमारी है और हमारी रहे, ऐसी प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन।